हलो बच्चो कैसे हैं आप सभी लोग उमीद करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे मैं सुनील कुमार स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल क्रैकर जीयस अकैडमी में बच्चो अगर हम बात करें तो हम यहां पर वर्ल्ड जोगरिफी की स्रीच कर रहे हैं और जिसके अंत साथ बड़े-स सब्सक्राइब गए पर जैसा कि अगर जैसा कि एक जो भी वच्चे नहीं जानते मैं आप बता दूं जो हमारा अर्थ है वो हमारी अर्थ को दोस्तो साथ बड़े-बड़े continent में बाटा गया हैं आ कौँन-कौँस साथ बड़े continent है दिसने North America, South America तीक है यानी उत्री America, दक्षरीan America, Africa, Europe, Asia ठीक है अस्टेलिया या उसे को ओसीनिया भी बोलते हैं फिर Asia फिर अंटारिया तो इस तरीके साथ महादीब दोस्तों आपको पढ़ने को मीलेंगे ठीक है तो जिसमें मैंने आपको पहला दच्षिड अमेरींकी गोच्छा बढ़ा दिया है और अब दूसरा में आपको पढ़ाना यह क्या कर रहे है अफ्रीका को यूरोप कॉंटिनेंट से अलग कर रही थी फिर यहां पर मैंने आपको सिनाइब पैनिसूला के बारें बहुत यह जो है रेड इसी एवं दोस्तो अधन की खाड़ी को जोड़ती है और दोस्तो अफरीका एवं एसिया कॉंटिनेंट को अलग करती है तो कल मैंने यह दोस्तो की पॉइंट यहां पता है फिर मैंने आपको यह भी पताए था कि जो अफरीका के जो नौर्थ में अगर हम अब जाएंगे तो यहां पर दूस्तों क्या हिंद महाना तो इतनी कल की कुछ चीजे मैंने आपको फिर मैंने यहां पर बताई कि इसी के पास में यहां पर रेट सागर गी तो कल मैंने यह सारी चीज़ें आपको बहुत डेटेल से और बहुत अच्छे समझाई तो जो जो यहां एक सब्सक्राइब हैं यहां पर इधर से लिखना बच्छी जो भी हैं और इससे साउथ अमेरिका उ audio को तो करेंगे यहीं पर लिखाता हूं सारा कुछ यहीं पर आपको मैप में आपको अंडर्स्टेंडिंग होगी हां जो भी बच्चे हैं मैं उनको बता दू एटलस आप अपने पास रखेंगे एटलस कौन सी बला है तो दोस्तों यह होती है यह जिससे होती है आप किसी भी कोई भी ले है अब इसमें क्या करें जिस के पास है तो वह क्या करेगा अफरीका कॉंटीनेंट को खोले गा ठीक है और उसका पॉलिटिकल वाला प्राट अब आस्में पप्र यहां वही पर पढ़ रहें उसी मेज पर सामने आप रख लिए ठिक है और जिनके पास नहीं उनको भी समझ में आ गया कि हमारा आपका क्या छूटा है आप वहां से देख लेंगे अब हम शुरू करेंगे दोस्तों कॉंटिनेंट देखो अफ्रीका कॉंटिनेंट हम पढ़ेंगे तो हम दोस्तों चलेंगे कि इधर से देखिए अफ्रीका कॉंटिनेंट में बहुत सारे तो आपको बस एक ट्रैक बनाएंगे हम लोग हम लोग दोस्तों क्या करेंगे इधर से चलना सुरू करेंगे ऐसे ऐसे चलेंगे इस तरीके पढ़ते हुए इधर से इस तरीके पढ़ते हुए ऐसे होके राते हुए और यहां पर फिर खताम करेंगे तो हम लोग ऐसे नहीं आप यह हो अब जैसे वाल्ड जाकी जिसने आफ कक्वा अफ्रीकाा कॉणिनेनुंस फॉइस मतलब क्या होता है। उस स्हां में दोस्तो हम लोग क्या पड़ते हैं कोई देज हैं जैसे आफ्रीका continent अपरिखी का continent मुरक्व देश है अलजीरिया देश है यह देश है और इन देश की कौन सी कोई राजधानी होगी मुरक्व की राजधानी रवाथ है अलजीरिया की यह है और इनी देशों में कोई इंपोर्टनठ प्लेस हैं उनको अगर हम पढ़ते हैं और हम पहले जो जो क्या कहते हैं जो अफ्रीखा stationitar में उसको पढ़नला सुरू करें वो पॉल्टिकल डिसन मतलब क्या होता है कि जैसे लेक्स है रीवर्ष हैन म autisti है ढ big चीज़ी ए-बी ट्ले-टू है ठीक है ग्रॉस लैंड हैं जिस चीज में जब हम इनको पढ़ेंगे तब उसको विज़के अंतर गाता हूँँ और फिर अ उसको बाद वी देखें तो पहले पॉलिडिकल ड양ाएंच्टों सब कूछ मर्ज हो घाता जाता है था सब कुछ लिखते जाता है बहुत ज्यादा हमको होच-पोच लगने लेता है इसी वज़िस मैंने क्या किया है मैंने आपको पॉल्टिकल अलग से बांट के पढ़ाऊंगा और फिचकर फिर दुबारा दुबारा में जब हम आएंगे तो फिचकर पढ़ेंगे तो चलिए अब आप समझ गया होगे तो हम लोग दोस्तों इसका पॉल्टिकल अफ्रीका कॉंटिनेंट का पॉल्टिकल यानि राजनेतिक जो पक्ष है वो पढ़ने जा रहे हैं तो इसमें हम लोग पढ़ेंगे क्या कोई देश होगा उसमें कोई प्लेस होगा उसकी कोई राजधानी होगी कोई important port होगा यही सब पढ़ेंगे कोई important place होगा ठीक है इतना कुछ पढ़ेंगे तो चलिए आप लोग समझ गये होंगे क्या पढ़ ले जा रहे हैं और कैसे पढ़ेंगे थोड़ा से मैंने इसलीं किया इसब किए जरूरी है दोस्तों बच्चों को यहीं समझ में नहीं आता है कि हम पढ़ें कैसे के क्योंकि उनकी इस्टेर जी वह पढ़ते हैं महनत करते हैं सब कुछ इदम होच-पोच हो जात और एक चीज नहीं छूटेगा और आपको कोई बुक्स नहीं खरीद हैं इस चीज़ कर लेगा इस चीज़ के लिए थीक है तो चलिए हम सुरू करते हैं अपने टॉपिक को तभी आपको मज़ा आएगा और वीडियो को दोस्टो लाइक, गमेंट रेंद आएड है चैनल को भी कर लेंगे ठीक है और दोस्तोर को शेर भी कर देंगे तो चलिए पहले देस अब यहाँ शुरू करेंगे आप भी देखो gonos हूं ठीक है मुरक्कों देज़ है अब मुरक्कों की durable क्या है सबसे पहले तो यहां पर हिसकी कैपिल जानेंगे तो इसकी दोस्तो क्या है तो यानी इसकी क Dafad और अब अब हंधी में नाम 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 होता है चाहे रबाद को इंगलिस में लिखो चाहें हिंदी में बात एके रहागा रबाद को रबाथ ही बोलेंगे कोई दिख्कत नहीं तो मुरक्को की कैप匹ा है यह दिखत नहीं ठिक है यह आपको यह अपर मिलेगी दोस्तों यह उंट्म इक पूर्ड के पास होगा ठीक है और यहाँ पर आपको मुरक्को पे के पास यहां पर यह क्यों फेमस है तो इसको दोस्तों लिख लेंगे आप अपने सामने इस तरीके स्थ बनाएंगे मेरे तो यहां जगा नहीं तो आप बढ़ा आप अपने सामने लिखेंगे मैं यहां लिख दे रहा हूं का सा ब्लॉंक का पोड़ दोसे इसलिए इंपॉर्टन ने क क्या सब्सक्राइब क्या सब्सक्राइब करें यहां तो यहां रसायनिक उद्दोग के लिए प्रसेद्द्द्ध है तो कासाबलांका पोड़ कहां पर है? मुरक्को में हैं किसलिए फिमस है तो फिमस फॉर केमिकल इंडर्स्टी यानि जो रसाइनिक उद्दोग है उसके लिए फिमस है अब क्यों सा इंडर्स्टी वह आपको नहीं जाना सिर्फ बस थोड़ा ज्यादा खोज भी नहीं बनेगे ज्यादा साइंटिस्ट साइंटिफि जो आपके पेपर के लिए यह भी गारंटी है फिमस फॉर केमिकल इंडर्स्टी ठीक है तो यह इंपॉर्टन यह लिख लिए होगा यहां रसानी को दोग के लिए प्रसिद्द है लिख लिख लिए होगा कासा बलांका पोर्ट अब नेक्स्ट तीसरा जो इसमें पॉइंट है जो इंपॉर्टन प्लेस है इसमें प्लेस पढ़ेंगे वो है दोस्तो मरा केस मरा केस मरा केस ठीक है दोस्तो जो तीसरा जो इसमें एक प्लेस है दोस्तो वो क्या है मरा केस मरा केस मरा केस किसले इंपॉर्टन है तो मरा केस दोस्तों यह रेड सिटी के नाम से इंपॉर्टेंट है और शीफटी अर्य रिजिनल सिटी वह दोस्तों ये मोरक्को की दोस्तों किया है एक बिरक्रेमे जर्बीयough आपको country का दोस्तों religious place यहां पर धार्मिक चीज़ों जादा आपको देखने को मिलेंगी ठीक है तो रेड़ सिटी के नाम से इंपॉर्टन्ट है religious place भी है ठीक है रेड़ सिटी से इसलिए इसको कहते हैं तो रेड़ के रेड़ के लिए स्थाल है यहां का ठीक है religious place कस्मराकेस यह आपको दिख गया होगा मैप में बड़ा बड़ा लिखा है आपको अराम से मिल जाएंगे मुरक्को के मैप में और जो जो प्लेस में लिखा रहा हूं उनको अपने मैप में दोस्तों क्या करना है इस तरीके से डब्बे में किसी black प इस है यानि धार्मिक इस्ताले इतना जानगे इसके बाद एक यहां पर और पोर्ट है दोस्तों टैंजीर पोर्ट यहां पर पर चली पर के छोड़कर यह सबापको दोखो यह तटी यह इलाके आपको मिलेंगे बौडडर के किनारे वाले आपको देखने को मिलेंगे थिक तो जैसे तनहें पुर्ट आपको कहाम बता दूच जिस एक प्लेस है यहां पर आपको दिखेगा टेंग देगा तो आपको देखने मिलेगा तौ आपको दिख रहोगा इ handing शोट प्यां पर यहां पर आपने जिब Junior? तो तो हम को मुरक्को में कितनी चीज़े पढ़नी तो देखो फिर से मैं रिपीट करा देड़ों मुरक्को की कैप्टल रबार कासाबलांका पोट किसले फेमस है तो दोस्तों फेमस फ़र केमिकल इंड़स्ट्री मरकेस रेड़ सिटी है दोस्तों यानि और यह एक और चीज़ी लिख ऊब दोड़ा तो मुरक्को के बारे में इससे चादा आपको नहीं पढ़ना है ठीक है अब मिटा लूं मैं इसको ठीक है आपने मैप में भी देख लिए कहां पर इसलिए मैंने बनाया भी उसको आकि मैं आपको दिखा सुकू समझा चुको जो बच्चे के पास जिस चलिए मैं आपको वर्ल्ड जोगर्फी जोगर्फी मैं आपके लिए इतना असान कर दूंगा दोस्तों मैंने अल्रेडी इंडियन जोगर्फी पढ़ा रखिए पूरी एक स्रीज करा रखिए जो भी बच्छे करना चाहे तो मैं उसकी प्लेलिस्ट की जो वीडियो मैंने प्ल के कम मेंज दोनों दोस्तों सारे टॉपिक्स कबर रहां बहुत डेटेल से कवर कवर पकिया मैंने यह मक्षी रोज रोज जा जाती चलिए तो इसके बाद देखिए मुरफ एक बाद दूसरा कंट्री देखिए दूसरा कंट्री देखिए अलजीरिया आपके पास एटलर लिखेंगे तो ऐसे अलजीरिया ठीक है हिंदी इंग्लिस दोनों में कोई पार्शियल्टी नहीं की जाएगी आपको बराबर सब कुछ मिलेगा इसकी कैपिटल दोस्तों क्या है कैपिटल यानि दोस्तों राजधानी हिंदी वाले को लिए मैं बोल भी दे तो राजधानी दोस्तों इतनी कथे ना लोगना रटते रहते हैं महीं रटते रहते नहीं जयादで नहींiron वाहुत काठें नहीं याद होती तो दोस्तुरिश की राजधानी आलजीरिस A L Sorry Algerius LG I E R S Algerius ठीक है इसकी Capital दोस्तों क्या है Algerius Algerius ठीक है Capital Algeria की Algerius जैसे ब्राजिल की पढ़ी थी ब्राजिलिया बहुत आसान है ठीक है उसके नाम पर ये Algerius और इसके बारे में एक चीज़ और पढ़ना है यहां पर दोस्तों क्या है मेडिटेरियन टाइप क्लाइमेट पाई जाती है अब मेडिटेरियन टाइप के लिए यहां पर भूमद सागरिये जल्वायू पाई जाती है पाई जाती सतक्सधों यह मैं आपको बात बताउंगा अभी इसकी नीट है वर्ड जांको होतीए उस वही का टाइम बस यहां पर आस यहांपर भूमद सागरिय जल्वायू पाई जाती है इससे जज़्यदेर आपको नहीं पढ़ना इसकी बारे में अल्जीरिया के बहुत सारे कंट्री में इस लिए तो यहां पर भूमद सागरी जलवाईयों पाई जाती है अल्जीरिया के बारे में इससे जादा नहीं पढ़ना एक दो एक और कंट्री है यह दिखेंगे आप अल्जीरिया के और लिबिया के बीच में आप देखेंगे मैं मैंने टी लिख दिया है कि यहां पर पूरा सब्सक्रा नहीं बनता तो इसलिए टीफ हो टिउनीसिया ठीक के टिशनीसिया ऐसे होगा दोस्तों प्लों इस या ओनेख्व हो एफ natale जो इसकी क्या है दोस्तो ऍिशी तिखनिया और लीबिया के मद्र में दोस्तो क्या है टीष ऑन लोकेशन देख चलना है क्यों है वर्ल्ड ग्रफी में और यह पर पर हम चाहें को घृती ना वाल स्ट्वित्त पक्राइड नीया है क्या है इसे चीज जान गए हुधर टुट इसको दोस्तो ठीक है लिख लिए होगा अब हम चौथा देश देखेंगे बढ़ते चलेंगे फटा-फट और जानते चलेंगे और आपको दोस्तो पढ़ने मज़ा आ रहा होगा तो दोस्तो वीडियो को शेयर जुरू करते रहेगा और लाइक कमेंट एंड सस्क्राइब भी करते रहेगा इसके बाद दोस्तो चौथा देश है चौथा देश है दोस्तो लीबिया ल-i-b-y-a लीबिया ऐसे लिखेंगे ल ली-b-y-a ठीक है लीबिया की दोस्तो कैबिटल क्या है पहले तो यह जानेगे तो इसकी कैबिटल जो है दोस्तो यानि इसकी राजधानी जो है वह है ट्रिपोली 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 या इसको ऐसे लिखते ट्रिपोली ठीक है कैबिटल जो है इसकी दोस्तो ट्रिपो नखने पर छिए लिए लिखा फिर इसमें दोस्तो इंपर्टेंट जो प्लेसे संके इसके दोस्तो इसका एक इंपर्टेंट प्लेस दोस्तो तो आपको याद रखना है कि यह बहुत गर्म प्लेश भुत हो द्वेस थिंग लिख लिए स्थ घल्ट रहे होगा श्ब्स का कर्ट नि होटेस्ट प्लेस यानि गर्मिस्थल बहुत गर्मिस्थल है अल अजीजिया के बाद यहां पर एक और चीद पढ़ेंगे दोस्तों गल्फ ऑफ सिड्रा अभी कहां पर है मैं दिखाऊंगा आपको गल्फ सिड्रा यानि सिड्रा की खाडी सिड्रा की खाडी गल्फ ऑप सिड्रा यानि सड्रा की खाडी यह कहां पर है तो यह दोस्तों आप अपने मैट अ nevertheless देखेँंगे जो भी बच्चे अटलस में है और जिनके पास नहीं वहां देखेंगे अला समय यहां पर यहां पर आपको Gulf of Sidra मिलेगा देखने को यह जो मैंने यह सेव बनाया है यहां पर यहां पर जो देखेंगे यहां पर यह जो है यहां पर दोस्तों यहां भी लिखा हुआ यह सिड्रा की खाड़ी है ना यह किस देश का पार्ट है तो और आप से यह भी पूछा जा है यह किस महा सागर में यह किस सागर में स्थित है तो इसके आगे ऐसे करके लिख लीजेगा दोस्तों भूमद सागर अब मैं भूमद को दोस्तों मेडिटेरियन सी हिंदी में इंग्लिस में लिखूंगा क्योंकि मुझे वह लिखते लिखते मुझे मुझे लगता है कि मेर कभी अपने अपनी कॉपी में भी नहीं लिखता उसका नाम सिर्फ भूमत सागर इतना वड़ा है दोस्तों कि पता चला हमारा बोर्ड कम पड़ जाए ठीक है तो इसलिए मैंने इसको हिंदी दिया गल्फ और देखा सागर कभी पूछा जाए तो भूमत सागर और कंट्री प्रफ। बंगाजी पॉट बहुत इंप़। याद रखेएका पूछे जाते हैं निमलीखी यह मिलान में दिया जाता है चार फोट दिया होगा चार देश दिया होगा सामने कहेगा कॉन से सही मिलान किजे। निमलीखी मेंसे कौन से गलत है यह कुछ भी पूछा जा सकता है तो याद रखी को तो याद रखिए बेंगाजी पॉर्ट आपको याद रखना है बहूत इंपॉर्ट है बेंगाजी पॉर्ट ठिक यहkeit complete यह हो गया है तो इसो लीभिया के बारे में इस से ज्यादा आपको नहीं पढ़ना तो मैंने तो क्या पढ़ाया सबसे तो कर लेते हैं लीबिया की राजदानी ट्रिपोली फिर इसके बाद मैंने एक प्लेस पढ़ाया जो क्या है बहुत गर्म दोस्तों मैंने इसके बाद मैंने फिर सबस्ते हैं इसके पढ़ाया था के बढ़ताया क्लास में आपको तिस्री चौति यह बढ़ाया आपको बेंगाजी पोठ हो तो ये जन गए आपि पार मैं आपको तो फिर से पूरा रिवाइज कराते हैं मुरक को अब आप देखिए इदर आईए मुरक को एक और रिवीजन करते हैं क्योंकि वह जरूरी है मुरक को मुरक की कैपिटल राबाद कासा बलांका पोर्ट दोस्तों ठीक है किसले फेमस और कुछ नहीं ठीक है इसके बाद फिर क्य सब्सक्राइब करते हैं तो इसके बाद बेंगाजी पोर्ट और गल्फ अप्षिट्रा ठीक है इतनी चीज़े याद होनी चाहिए तो चलिए अब हम नेक्ट कंट्री देखेंगे इजिप्ट नेस्ट कंट्री देखेंगे दोस्तों इजिप्ट यानि मिसरी बोल्स इजिप्टंट है जिप्ट दोस्तों बहुत इंपोर्टंट है कि इसी hockey player भी जाती है इसलिए एमपोर्टन प्लेस हो जाता है इंपोर्टन कंट्री हो जाता है और इसमें तीचार आपको बहुत इंप्टरन पर्णेस्प्ध अला ह sulla go मुरक्व ठीक है मुरक्व चलिए अब आते हैं दोस्तों नेक्स जो कंट्री वो है इस इप इजी वाई पी टी इस इप इसको दोस्तों मिष्र बोलते हैं मैं भी स Regardा हूँ दोस्तो आप आप झालर मिस्ट कि दोस्तों सबसे पहले तो आप जानेके इजडिकति की digital क्या क्या है विसस्तों força क्या है क्या्यों चाहित दोस्तों सबस्तों क्या है चाइरो चाहिए फैन और इस्में इसने ब्रैकेट करी लिए दोस्तों इसी कहाँ इसमें मैं अलग पैंस लिख दे रहा हूं काईरो सी ए आई आरो काईरो दोस्तों ठीक है और इसमें दोस्तों ब्रैकेट में इसको लिख लेंगे नियर भाई कि नियर बां नाइल रिवर यानि नील नदी के किनारे नाइल रिवर यह पूछा जा सकता है तो इसलिक लिए इसको दोफ है ह aik और यहनrem देख्ट स्थारं इस्में दोस्तो एक इंप्रेंट दोस्तो हां इस में दोस्तो एक चीजर यहां रखना है सिनाइप लेंगेब यहां पर मैंने पिछली विछाइब मगर यहां पर लिख देगे शिनाई पैनिंग कि शुला मैं बड़ा लिख दे रहा हूं थोड़ा तो आपको गर नहीं दिख रहा होगा तो मैं ऐलेक्सेंड्रिया जैंड्रिया एलेक्सेंड्रिया इस पहलें झेन्डिया युद ये ऐल प्रिया- … ये दोस्तों आपको ये भी दोस्तों कहा मिलेगा तो ये नाइल रीवर पर मिलेगा इसको भी ब्रैकट में लिखेंगे नाइल रीवर नाइल रीवर ठीक है अलेक्जेंट्रिया पोर्ट नाइल रीवर इसके बाद यहां पर एक पोर्ड और पढ़ेंगे दोस्तों सेड पोर् तो इसको भी निखेंगे गया दोस्तू कहा पर है यह पूछा जाँ है किसके किनार स्थै कहाँ पर रहें सैड जो सयद पूला पूर्ट है सैड पोट जो है वह सैज किनाल पर Talent पर है अलेकिज्ज रिया पूर्ट जो है नायल मीशह है किनारे है सिनाई परिंसुला मिसर का भाग है और कैपिटल का जो क्या है दोस्तों काईेरो इसकी है जो भी नायल रिवर के किनारे याद रखना है यह ज़ितनी चीज मैं लिखा रहा हूं यह बहुत इंपोर्टन देश सोहेज किनाल अभी पढ़ाऊंगा देखा कि पूछा ग तो सेड़ इजप्ट यानि मिस्र दोस्तों कैपिटल काईरो नियर बाइन रीवर और सिनाई पेनिसुला में लिखा दिया अलेक्जंड्रिया पोड नाइल रीवर फिर यह साइड पोड दोस्तों यह कहां पर है स्वेज केनाल पर और इनकी लुकेशन आप देखना चाहें तो यहां पर देखा और करों यहां याँ पर लेगा ओचनाओ पर दीक तो यह आपको वने आपको तो क्यलेर है इसदerson यह है सब्सक्राइब है ओस क्लेयर है टांकि मैं कि बहुत इंपॉर्टन आप आपको लिखना नहीं है बड़ आपको ध्यान देना है इधर ध्यान की आउसकता होगी मैप की तरफ मेरे तरफ देखेंगे अब मैं आपको एक चीज़ दिखाने वाला हूं और बहुत इंपॉर्टन चीज़ें यह आपको किसी बुक में पढ़ते ह कर देखें पांचों के चांचों के पांचों देश ना हो भूंबद सागर से से सीमा साज़ा करते हैं ठीकिजा अध्याına निमलीखित मैंसे कौन से देश त styl इसे लिख्यान्जीरियया और सुदान आपको नाइजिरिया और सव्च वूठ पूछेगा पूछ कौन से कथन सबस्क्राइब कौन से यह सही है तो आपको बताना रहे एलजीरिया और लीबिया ठीक है कोई भी पांच कंट्री में से कोई में तीन देगा या चार हो सकता चारों को चार दे या हो सकता दो दे तीन दे और दो कोई ऐसे प्लेस दे जो इसकी नियर में आपको याद ना रहे और यह आपको कभी याद होगा जब आप इसको लोकेशन सब्सक्राइब लेए लिए अच्छों तो मेटल भूमद सागर से सीमा चत जाखने वाले अफ्रीका कॉंटिनेंट जो डेश कौन कौन से मेटल रिक है इसकी कौन-कौन से मुरक्य। त्यूनिसिया लीबिया इस यह कप कैसे याद होगा यह देखने पर याद होगा यह भूमद सागर से बॉर्डर सेर करें यह दिख रहा है आपको और यह किसी बुक में और कहीं पर लिखा हुआ नहीं मिलेगा ठीक है यह आपके लिखें उनकी बारे में लिखना हूँ उप्रोक्त सभी देश अप्रोक्त अफ्रीका महादीप के एक सब्सक्राइब उप्रोक्त सभी देश भूमद सागर से अपनी सीमा साजा करते हैं त्रिक लिखेंगे में लिखेंगे, के मैंने मैं ये हाँ घृणिए इसको आपको याद हो जाएगा यहँं से बार बार कुछा जाता है ठीक है तो यह चीज हो गए आपका इजिप्ट के बाद अब हम देखो यहां पर आएंगे अब इधर क्यों चलेंगे इधर देखें अब छटा देश जो है वह सुडान है सुडान ठीक है अब नेक्स्ट कंट्री है दोस्तों सुडान चलिए आप छटी कंट्री जो है आप अपनी कौप डालेंगे सुडान तसब हला इसे इंद में एससा कि लिए और अब चुडान की दोस्तों आज तक आज काषब जो राजभणी हैं आप लोग खारतून खारतून पढ़ आएंगे सबने आज तक खारोम ऊती है jesteśmy महरें होता है ना नहीं है सुरुआ रचे जरू कही नहीं सबहने कि लोग हम साथ लोग हम्हुम्मज कर दोस्तों कर पक्तिक बहुत हुआ यह एच चाहिए देख ले हुँ उसमें मां जिखा लिखा है के लिए आर टी ओ यूम हार्तूम हिंदी में आध है हॉछ तो हम लोग खारटून खारतून पढ़ते हैं ना दोस्तो ओ वह होता है हम भी शुरूरॉ और पर दोस्ते एक पोर्ट पढ़ना बहुत इंपॉर्टन्ट है पूर्ट पढ़ना सेनार डेम आज तक कुछ से नहीं आया दोस्तों हलाकि लेकिन जब आएगा ना तो बच्चों की आत्मा कापेगी क्योंकि इसकी स्रीफ हम लोग कैपिटल ही पढ़ते हैं और बस छोड़के आगे भाग लेते हैं सेनार डेम यानि सेनार बांध सेनार बांध के दोस्तों कहां पर है तो अफ्रिका के महदीब के दोस्तों सुडान जो देश है उसके अंतरगत उसमें आता सेना सेनार डेम सेनार क्यार है तो इसके बाद एक और आपको छोटा भाई मिले गा сопo है मैंने सब्सकेरहां माप्य правильно है कि अब दिखाए उटान यहाँ इससका देरा हुं क्या है क्यों को है मैं लिखा दे रहा हूँ गंट्रींट कंट्री है वह साउध तौभए यनिक्यूंत ड़क्षड़ी इसको बोलेंगे हिंदी में अगर बात करें तो सजय सुड़ान और इंग्ल इंगलिस में नो इसकी जो राजदानी है जुबद्धानी जॉपा केसरी बोलो जुबा केसरी इसका सौथ उड़ान का जौततो जुबा कि दोस्तों आ ί機षि के स्रूज जूबा तє यानि जूबा जूबा दूबा न की ऑठन का में गत्स नोपाै या रखमाद रहा दूजो रहे जूबा या सब Podeo देख दो अब सारे दिर्छ और सुदान बीद है इस साघें कर रहे हैँ यहाँ से अपना अपने साजा कर रहे हैं यह …. अपने सुदान बीदे अपने ड्डेसी से अपने ळेकिन लेकिन साउथ सुदान आप देखेंगे कि यह क्या है यहIES बॉठर बॉडी से अपने सीमा साजा नहीं करता तीक की सागर या किसी बड़े महा सागर से अपना सीमा नहीं करता यानि यह क्या है दूस्तो यह क्या है दूस्तो इस कि is a landlock country landlock country देखके ही पढ़ना है कोसी दितिकत थ सीमा रुद्ध देश है यानि सीमा अवरुद्ध देश है यानि चारों तरफ से यह क्या है किसी दूसरे देश से घिरा हुआ इसकी जो सीमा है वो सब क्या है वो सागर या महासागर से या ओशियन से नहीं लगती है तो यह लैंड लॉप कंट्री अब यहां पर आपको एक चीज जोंगली चाइन वाले या चाइन के जो लोग है जो यहां पर एक जोंगली कैनाल है क्या है दोस्तों जोंगली कैनाल है बहुत इंपोर्टन है यह चीज दोस्तों मैं कहा रहा हूं यूटूब पढ़के देख लिए आपको फोकस करना मैप पे फोकस करना मैप पे तो जोंगली कैनाल यानि जोंगली नहर कहां पर है साउथ सुडान में और सेनार डैम कहां पर है तो सुडान में याद रखना है अभी तब कुछतन नहीं पूछा गया है मगर जिस बार पूछेगा ना मैं कह रहा हूं 99% बच्चे जो लगा के जोंगली कैनाल आपको याद रखना है जोंगली जोंगली मैं बोलते रहा हूं अगर दिख नहीं रहा हूं तो लिख लीजेगा जोंगली क्लान तो देखो साउथ सुडान कैपिटल बोलो जुबा केसरी यानि जुबा ठीक है इट इस लेंडलोग कंट्री यानि यह चारो सबसे किसी दूसरे देश से घिरा हुआ है इसकी सीमा जो है सागर से नहीं टेच करती है और इसमें एक जोंगली किनाल पढ़ना है कैनाल पढ़ना यानि नहर पढ़ना ठीक है लिख लिए सारा कुछ क्लियर ठीक है लिख गया होगा चलिए अब इसके बाद हम और आ गया आते हैं जंगली किनाल के बाद ठीक है लिख लिए साउट सुदान सुदान दोनों भाई की बाद हम लोग कर लिए अब यहां पर देखो अफरीका कॉंटिनेंट में आपको एक चीज़ देखते मिलेगा कि जो भाई भाई होंगे यानि जो नाइजीरिया नाइजीरिया नाइजर्स ठीक है जो मोजांबी ठीक है तो मालावी इस तरीके का आपको जो एम भाई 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 दिखेंगे यहां पर अफरीका कॉंटिनेंट वह आपको आज पास दिखेंगे दोनों आप दोनों में इतनी ज यहां पर दोनों भाई पास पास मिलेंगे वहां पर आपको दूर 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 थे उनके बीच में संबंधी नहीं था और ऐसे ही आपको फ्रेंच गुएना यह आपको दूर-दूर मिलेंगे यह थोड़ा हसी के लिए मैं बूल रहा हूं तो आपको याद रखना है यहां पर दोनों जो भाई-भाई हैं दोनों मित्र दूस्तों आपको पास-पास मिलेगे सेम वाले ठीक है तो चलिए साउथ सुडान हो गया अब साउथ सुडान और सुडान इनकी बात छोड़ते अब है ठीक है आठवा जो देश है दो जचार हां साथ एक आठवा देश है क्या ना में दोस्तों इरी ट्रिया इरी ट्री या इरी ट्रिया इसको हिंदी में ऐसे लिखेंगे इरी ट्रिया इरी ट्रिया ठीक है हिंदी में दोस्तों इसको ऐसे इरी ट्रिया लिखेंगे ई होगा कि एक शर मारफित रहक मि कट आइव ही ती हार एक एक से कंट्री तुफार है दुस्तों आठनी इलिटरिया एक त्रिया है इसकी जो राज़ानी उसका नाम इसमारा वैर देदि seguridad दूस्तों आसमारा ड़ Boss आप णर जोस्की है वह थ था मारा खस्मारा अस्मारा दोस्तों हिंदी में अस्मार भी लिग दूँगा मैं भी विस्ट को ऐसे पहले अस मे always a s ma a asmara Hindi में पॉस्तों यह उसे लिखेंगा हिंदी वर आधा स्हून ठीक है अस्मारा ठीक है अस्मारा यहाँ पर क्यापिटल क्यों तो अस्मारा यहाँ पर एक important पोड़ा दोस्तों वह याद एकना मसावा मेस एस डबलूए मसावा मसावा पोड़ दोस्तों यहां पर आपको दिख्ञेगा ठीक हैً मसावा पोड़ कि ओर यहां पर चीज और याद रखना यहां अग्वश्च आपको फाल अपके अब ऐसके और यही पर दोस्तो आपको पस्पार्इंद क्या क्या जोते है डिहलक आर की पिलागों अर्की पिलागों यहां तो यह है कहा पर दोस्तों यह रेड़ सीमें दिखे हैं यह कहाँ पर है इस तरीके बनाक लिखेए पहले दो कहाँ पर है और पार्ट किसमें लिख रहे हैं उसी का पार्ड होगा है कहां पर रेड़ सीमें यह जानी लाज सागर में थे और आर्कीप लागों का मतलब दोस्तों क्या होता ना datt होता है group of island ऑर्कीप लागों का मतलव होता दोस्तो गुरूप आइलन्ड यह जो आर्कीप लागों सब्द है इसको मतलव होता है group of Island जैसे हमारे हम अंडमान निकॉवार निकोवर बहुत सारे दीब समुह हूं तो उसको भी आर्की Dw defin लेकिन हम लोग दीव समू बोलते हैं और यह लोग क्या बोलते हैं तो आर्की प्लागों मतलब दोस्तों कभी आपको आर्की प्लागों सब्सक्राइब लिखा हो मिल दिया तो मतलब यह है कि गुरूप आफ़ाइलर यह बहुत सारे छोटे-छोटे दीव को मिलाकर एक बड़ मसावा पूर्ट आपको बहुत इंपॉर्टन अभी आपको कन्फ्यूजन कराऊंगा मैं बाद में पहला पढ़ लें दहला कार्की प्लागों दोस्तों क्या है यह कहां पर है रेड़ सी में और कि प्लागों मतलब होता है गुरूप आफ यानि जो दीप है उनका समू को दो दोस्तों क्या बोलते हैं बीप के समूग दोस्तों आर्की प्लागों अब यहां पर बोला जाता है यह बात इसके बाद यहां पर एक और एक छोटा देस अधिक और मैंने देखो यहां पर लिखा है वात देस हो गए इसका नवा कन्ट्री दी जे बूती दी जे बूती इसकी नाम Detalonитай बोलति इसका naam कर दिजे बूति है अब मैं इसको डिजे बूति बोल रहा हूं इसलिए कि आपको यासे आधि यहार इसको बोलते चीज़िबूति इसों बहुता है 17th में इसको जबूति देश बोलते हैं हिंदी वाले पूंगा लिखेंगे जीबूती तो ऐसे लिखेंगे विए हिंदी वाले दोस्त एसे लिख एगे जीधि ठीक्टेश दोस्तों ऐसे लिखेंगे लेकिन आपको लिखने बोल रहा हो इसलिकी को याद हो जाएगा थोड़ा सापको इंटरस्ट दीजे डीजे डीजे तो ही है डीजे बूती फिर से यह गेट खुल गया मेरा एक सिकन्ट मैं इसको लगा ही दूँगा तो फिर अभी सांथ हो जाएगा चलो डीजे बूती लिख लिया दोस्तों डीजे बूती यानि जीबूती इसकी कैपिटल भी जीबूती है देश है नवा देश लिखेंगे हम इथोपिया अब हम नेक्ट कंट्री को और और जा रहे हैं और नेक् इस जीबूती भी देख लिए और नेक्स देखने जा रहे हैं और एक देखो यहां पर अब मैं आपको एक दिखाना चाहता हूँ अब जो मैंने अब जैसे इजप्ट है सुडान है इरिट्रिया है जिबूती है या आप कह सकते हैं इरिट्रिया ठीक है देखो इधर देखेंगे यह इजिप्ट है सुडान है इरिट्रिया जिबूती यह चारो देश आप देखेंगे तो रेड सी से इनका बॉर्डर सेर होता है आप से पूछा जा सकता है निमलिख लोकेशन में इजेट सुडान इरीटिया एथोपिया जीबूती एथोपिया ने जीबूती एथोपिया लेंड लॉक कंट जीबूती याद रखेंगे यह बहुत इंपॉर्टन फैक्ट है दोस्तों जीजों को लोग ध्यान नहीं देते हैं इनको लेकिन कोस्टन ऐसा ही सागर से इपने सीमा साजा करते हैं लिख लीजे नोट करके खतम बात ठीक है अब यह बात हो गई चलिए अब इसके बाद हम आते हैं दोस्तों नेक्स कंट्रियस इथोपिया इथोपिया दिख रहाओं का बड़ा बड़ा लिखा है नेक्स्ट्टेंग दस्त्वा कंट्री ह कर बनाने को कितों चोडियो यह एथिए यह योग यह दोस्तों पढ़ते गल्स है इत्योपिया यह यह इघ्ष run facedriel भलत मुझेह अना हम लोग पर से असमें का यह इस भूंस क् & क्या होता दोस्तों अगर मैं हिन्डीन भिल सो इसको इस्कोइख यह इस जियो होता अ कि एठय कि अपने में आपको दिखाता भी हूँ टैकर इसकी इत्योपीया लिखा होता है ठीक ए यह एठी पिर होता है लेकिन हम लोग फोपी इस फोपे पढ़ते हैं तो आग से आपलोग कारेक्शन करने के अपनी लैंगवेश पढ़िज्य पर आपने बोलेये। लिख्कते हैं में अधियोपीया की दोसों जो ुटाइब यू इसकी जो कैपिटल है में लुग वास अधिस अभांवा अधिस अभाबा एधिदास जो आती ने जूता वाली आ-बाबा अदिस अबाबा क driven कहैं कोई इतकत नहीं lips अदिस अबाबा ago अदिस अबाबा अदिस अबाबा Speaking तो अधिस अबाबा ए बई अदिस अबाबा Full Państwo आपको वह ढूए जो Afo सेनाइल जो दो जो लवडिये गर्थ इसको बोलते देनाकिल भी ए और देनाकिल को डिप्रेशन भूलुक मैं मैं यदेनाकिल यूद्ध करूल गूर्द कर देज़ समय देरी। दैनाकिल डिप्रेशनगा तीमा बच्चो दैनाक्रदेप्रेशन दोस्ता पूछा जाएगा तो आपको बताना रहेगा कहां पर है तो यह दोस्ता पूसथ कंपनी ठीकि है कि दोस्तो एधिधास कंपनी वाले जो जूता होते जोंटेंगा 168 दुपरेशन एक प्लेश एज आपस्तों वाला कि लाइन य्ट भीनिया है दो टुंड लीने लिए है ठीक है कहां पर एंठीयोपिया में लिक रहा दोस्तो बिल्हें तो यह दोस्तो 16 हम लोग ने पढ़े हैं दोस्तों समझ में और अगर वीडियो मजा आई आपको पढ़ने में अच्छा लगा वीडियो तो दोस्तों करेंगे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे अगर नहीं किया है तो और अपने दोस्तों को श्रेत करेंगे जो भी आपके जानने वाले हैं उन तक जरूर इसमें वीडियो को पहुचाएंगे ताकि और भी लोग जो हैं उन को भी उन तक यह वीडियो पहुंचे और और भी लोग देखे तकि मुझे लगे कि हम मैं जो पढ़ा रहा हूं वह वास्तों में महनत कर रहा हूं और लोगों को लिए आपका response आगा तो मुझेशा लगें कोई भी टीचर की क्या कामई होती है तो लगता कि हाँ डुम्हेशा को कहते ना कि कहते हैं जो करन अर्जुन बवी में है कि मेरे धार जुनन 1 वह आप लोगी है ताकि आप लोग जो वीडियो को पहुचाने में आप भी लोग मदद करेंगे दूसरों तक बाकि तो मैं तो बाई बना रहा हूं लोग देख रहे हैं ठीक है आपका दोस्तों एक खुड़ा से बस बनता है कि आप वीडियो को शेयर करते रहे हैं ठीक है दोस्तों तो चलिए और हम मैं बता दू आपको बीट पढ़ना ऐसे ही यह आप पूब्स पर्षट क्ताय मत करिए रहाएं को मैं कहरें नहीं हो आपको औरॉम्स करेंंगे कि प्रैक्टिस करेंगे में बिखते रहा हैं और इमानदारी से वीडियो को देखते रहा है और नोट साथ में बनाते रहें कोई टेंसन निरी किसी नोर्स को नहीं पढ़ना को बिवाइस करते रहा है और अधिलस पर धियान देना सबसे इंपॉर्टन मैं कहता हूं कि आप अध्यान दिए आपका हो जाएगा वर्ल्ड जोगर्फिम एक वी कोश्चन गलत हो जाए तो मुझे बताईएगा ठीक है तो चलिए फिर आज हम लोग यही तक रखते हैं वाकि कल मिलेंगे तब तक के लिए अपने ध्यान रखिए और गाहँ प्र ön प्रिए भ्लाए यही तक कोरते हैं ओू करें कि थैँ और और उखा हैं आपका हैं पड़